Glibs dot in में आपका स्वागत है। मैं हूं आरपी सिंह और आप देख रहे हैं Business Update. सवेरे से गिरावट के साथ शुरू हुआ सेंसेक्स अभी भी 78 अंकों की गिरावट के साथ 35,612 पर कारोबार कर रहा है। तो वहीं निफ्टी 14 अंकों की गिरावट के साथ 10,807 पर और सीएनएक्स 511 अंकों की गिरावट के साथ 9,285 पर कारोबार कर रहे हैं। तो एक रुपए की कीमत, एक डॉलर की कीमत इस समय सड़सठ रुपये तिरासी पैसे बताई जा रही है। आयातकों और बैंकों की ओर से अमेरिकी मुद्रा की मांग आने से शुरुआती कारोबार में डॉलर के रुपए मुका, मुकाबले रुपया उनतीस पैसे गिरकर अड़सठ दशमलव एक तीन रुपये प्रति डॉलर रहा। हफ्ते के पहले दिन सोने की कीमतों में मजबूती का रुख रहा तो इसकी वजह डॉलरों डॉलर की कमजोरी बताई गई। अमेरिका और चीन के बढ़ते ट्रेड वार का असर डॉलर पर पड़ा और इसका सपोर्ट सोने की कीमतों को मिला, जिसमें दशमलव शून्य एक शून्य फीसदी की यानी इकतीस रुपये की मजबूती के साथ सोना तीस हज़ार छः सौ इक्यासी रुपये प्रति दस ग्राम पर रहा। तो वहीं चांदी के जुलाई वायदा भाव में दशमलव दो चार फीसदी यानी सत्तानवे रुपये की गिरावट के साथ उनतालीस हज़ार छः सौ निन्यानवे रुपये प्रति किलोग्राम था। रूस में हो रहे फीफा वर्ल्ड कप में के प्रीमियम मैच में टिकटों को खरीदने के लिए भारतीय अब तक एक दशमलव एक करोड़ डॉलर रुपए खर्च कर चुके हैं, जो पिछले वर्ल्ड कप से ज़्यादा है। चार साल ब्राज़ील में हुए वर्ल्ड कप के दौरान भारतीय नागरिकों ने इन टिकटों को खरीदने के लिए 90 लाख डॉलर तकरीबन 60 करोड़ रुपए खर्च किए थे। विप्रो के मुख्य कार्यकारी अधिकारी आबिद अली जेड नीमचवाला का वेतन पैकेज बी दो हज़ार सत्रह दो हज़ार अट्ठारह में की तुलना में सैंतीस चौंतीस फीसदी बढ़कर अट्ठारह दशमलव दो तीन करोड़ रुपए पहुंच गया है। कंपनी की वार्षिक रिपोर्ट में यह जानकारी दी गई है। तो वहीं सीएसओ रिशद ए प्रेमजी का वेतनमान ढाई सौ फीसदी से अधिक बढ़कर पाँच दशमलव आठ करोड़ रुपए हो गया है। ताज़ा अपडेट्स के लिए बने रहें ग्लिब्स डॉट इन के साथ।
For more information, log on to www.glibs.in.